हरे कृष्णा। आज हम आपको बताएंगे कि कब है अजा एकादशी, कैसे करें अजा एकादशी का व्रत, क्या होगी अजा एकादशी व्रत की पूरी पूजा विधि और पूजा का शुभ मुहूर्त, और कब और कैसे करें अजा एकादशी व्रत का पारण, ये सब जानना है तो वीडियो अंत तक अवश्य देखें। भाद्रपद मास के कृष्ण पक्ष में पहली एकादशी व्रत को अजा एकादशी के नाम से जाना जाता है। जो भी व्यक्ति अजा एकादशी का व्रत रखता है उसे धन की कमी कभी नहीं रहती, आर्थिक संकट दूर होते हैं, साथ ही भगवान श्री हरि की कृपा से उसकी संतान पर भी कोई संकट नहीं आता है। इस व्रत को करने से खोया हुआ धन संपत्ति, गुण आदि भी प्राप्त होते हैं। इस व्रत को सत्यवादी राजा हरिश्चंद्र ने भी किया था। भादो मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि का प्रारंभ 28 अगस्त 2024 बुधवार को मध्यरात्रि एक बजकर बीस मिनट से होगा और ये एकादशी तिथि समाप्त होगी 29 अगस्त गुरुवार को मध्यरात्रि एक बजकर सैंतीस मिनट पर। इसलिए भादो मास के कृष्ण पक्ष की अजा एकादशी का व्रत 29 अगस्त 2024 गुरुवार को रखा जाएगा। एकादशी की तिथियों में तुलसी के पत्ते तोड़ना पाप होता है, इसलिए आप एकादशी की पूजा के लिए एक दिन पहले यानी 28 अगस्त को ही तुलसी के पत्ते तोड़कर रख लें। 29 अगस्त 2024 अजा एकादशी के दिन सूर्योदय सुबह छह बजकर बारह मिनट पर होगा। सूर्यास्त शाम छह बजकर तिरालीस मिनट पर होगा। ब्रह्म मुहूर्त सुबह चार बजकर पैंतीस मिनट से सुबह पाँच बजकर तेईस मिनट तक रहेगा। अमृतकाल सुबह छह बजकर बीस मिनट से सुबह सात बजकर उनसठ मिनट तक रहेगा। इस दिन सिद्धि योग शाम छह बजकर पंद्रह मिनट तक रहेगा और अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर दो मिनट से दोपहर बारह बजकर बावन मिनट तक रहेगा। इस समय में भी एकादशी की पूजा करना और एकादशी व्रत की कथा पढ़ना अत्यंत शुभ रहेगा। अजा एकादशी के दिन राहु काल दोपहर डेढ़ बजे से दोपहर तीन बजे तक रहेगा। अजा एकादशी के बाद द्वादशी तिथि का प्रारंभ 29 अगस्त गुरुवार को मध्यरात्रि एक बजकर अड़तीस मिनट से होगा और ये द्वादशी तिथि समाप्त होगी 30 अगस्त शुक्रवार को मध्यरात्रि दो बजकर पच्चीस मिनट पर। द्वादशी यानी 30 अगस्त 2024 शुक्रवार को सूर्योदय सुबह छह बजकर बारह मिनट पर होगा। सूर्यास्त शाम छह बजकर बयालीस मिनट पर होगा। ब्रह्म मुहूर्त सुबह चार बजकर छत्तीस मिनट से सुबह पाँच बजकर चौबीस मिनट तक रहेगा। पुनर्वसु शाम पाँच बजकर पचपन मिनट तक रहेगा और बाद में पुष्य नक्षत्र योग शुरू होगा। द्वादशी के दिन राहु काल सुबह दस बजकर तीस मिनट से दोपहर बारह बजे तक रहेगा। हरिवासर का समय 30 अगस्त 2024 शुक्रवार को सुबह सात बजे तक समाप्त हो जाएगा। हरिवासर के समय में एकादशी व्रत का पारण नहीं किया जाता है, इसलिए इस बार एकादशी व्रत का पारण समय होगा 30 अगस्त 2024 शुक्रवार को सुबह सात बजे से सुबह दस बजकर पच्चीस मिनट तक।
आपको इसी शुभ मुहूर्त में भगवान विष्णु की पूजा करके अपना अजा एकादशी का व्रत खोलना है, क्योंकि द्वादशी के दिन सही मुहूर्त में व्रत ना खोलने से व्रत का फल नहीं मिलता और दोष लगता है। आइए अब जानते हैं एकादशी व्रत की पूरी पूजा विधि। एकादशी के दिन सुबह जल्दी उठकर पानी में गंगा जल के कुछ बूंदें डालकर स्नान करें। फिर भगवान विष्णु को पीले वस्त्रों और पीले फूलों से श्रृंगारित करें। फिर भगवान विष्णु को तुलसी चढ़ाएं और फलों का भोग लगाएं। अब भगवान विष्णु के सामने पूरी श्रद्धा से एकादशी व्रत करने का संकल्प लें। इसके बाद विष्णु लक्ष्मी जी की आरती करें और अजा एकादशी व्रत की कथा पढ़ें। एकादशी व्रत की संपूर्ण कथा हमारे चैनल पर भी एकादशी के दिन डाली जाएगी। एकादशी पर उसे अवश्य सुनें। एकादशी पर पूरे दिन भगवान विष्णु के मंत्रों और विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ अवश्य करें। इस दिन भगवत गीता का कम से कम एक अध्याय भी अवश्य पढ़ें। एकादशी पर भगवान का व्रत नहीं होता है, इसलिए इस दिन भगवान को भूखा ना रखें और समय-समय पर विष्णु भगवान को अपने सामर्थ्य के अनुसार भोग लगाते रहें। आइए अब जानते हैं अजा एकादशी व्रत का पारण करने की विधि। एकादशी से अगले दिन यानी द्वादशी पर सुबह जल्दी उठकर पहले तुलसी देवी की पूजा आरती करें। तुलसी माता को जल और पुष्प चढ़ाएं। फिर भगवान विष्णु को फूल, तुलसी पत्र चढ़ाकर विष्णु भगवान की आरती करें और आरती के बाद भगवान को घर पर सात्विक तरीके से बिना प्याज और लहसुन के बनाए गए भोजन और पकवानों का भोग लगाएं। ये पकवान मीठे या नमकीन दोनों हो सकते हैं। आप दूध या दूध से बनी चीज़ों, फलों और मिठाई का भोग भी भगवान को लगा सकते हैं। फिर व्रत के दौरान आपसे जाने अनजाने में हुई सभी गलतियों की भगवान विष्णु से माफ़ी मांगे और भगवान से अपना व्रत स्वीकार करने की प्रार्थना करें। अब विष्णु जी को चढ़ाए गए भोग को खाकर ही अपना व्रत खोलें। ऐसी और ज़रूरी जानकारियों और व्रत कथाओं के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।